तो गाइस आज का टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप सिविल इंजीनियर हो तो ये टॉपिक आपको काफ़ी चीज़ें देगा सीखने को। पूरा वीडियो देखोगे तो मैं गारंटी देता हूँ आप total station चलाना टोटल सीख जाओगे। आज का मेरा वीडियो total station पे है तो कोई भी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होगी तो सबसे पहले काम रहता है सर्वे का। तो कैसे हम पॉइंट, कोई भी पॉइंट होगा, कोई भी कॉर्नर होगा बिल्डिंग का, तो वो आपको रेफरेंस चाहिए, वो कैसे आप total station से मारोगे, कैसे पॉइंट्स टोटल आप करोगे total station से, पूरा बेसिक मैं आपको बताऊंगा, पूरा ए टू जेड। और इस वीडियो के बाद मैं गारंटी देता हूं आप खुद total station से पॉइंट मार सकते हो। तो गाइस अभी मैं पहले इसका थ्योरेटिकल पार्ट बताता हूं आपको, उसके बाद मैं आपको पूरा बताते जाऊंगा स्टार्टिंग से कैसे लेवल करना है, क्या क्या पॉइंट्स आपको करने हैं। पहले मैं थ्योरेटिकल पार्ट आपको दिखा देता हूं।
तो गाइस सबसे पहले मैं कहूंगा अगर आपको वीडियोस हमारी पसंद आ रही हैं तो लाइक बटन जरूर दबाया करो और सब्सक्राइब जरूर करना चैनल को, क्योंकि हमारी डेली वीडियो आती हैं और डेली आपको नोटिफिकेशन इजीली मिल जाएगी अगर आपने सब्सक्राइब किया रहेगा। तो यही टॉपिक आपको हमारी website civil site visit dot com पे भी मिल जाएंगे। तो स्टार्ट करता हूं मैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्या है, अगर मैं एग्जाम्पल लूं एक, आपको एग्जाम्पल के हिसाब से समझाता हूं। ये हमारा total station आ गया, यहां हमने total station फिक्स कर लिया। ये हमारा कोई भी बिल्डिंग है या घर बन रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या है, आपका जो कोई भी होगा एक प्लान होगा, कोई भी मतलब घर का प्लान होगा या पॉइंट होगा कि हमने इधर से स्टार्ट करना है, इधर से हमारा घर रहेगा, इतने कमरे, ये सब वो चीजें होंगी। बाकी आजकल तो ड्राइंग सब बना रहे हैं तो प्लान आपको मिलेगा ही मिलेगा। तो अगर मैं पकड़ लूं, ये घर का कोना है एक, ठीक है, और दूसरा घर का कोना ये है, और जो आपको प्लान मिला होगा, ड्राइंग मिली होगी, तो उसमें मतलब दिया होगा कि यहां से यहां लेके इतने मीटर है, इधर से इधर इतने मीटर है, तो कोई भी आपने रेफरेंस ले लेना है। मैं एग्जांपल देता हूं, ये मेरा एक प्लान है, तो ये मेरी डायमेंशन जो यहां से यहां है वो है अड़तीस मीटर की, ठीक है। ये मेरी एक एग्जाम्पल होगी। तो अभी सबसे पहले क्या करना है, आपको नॉर्थिंग ईस्टिंग पकड़ लेनी है, ठीक है। जहां भी आपकी नॉर्थिंग होती है, मतलब एग्जांपल ले लो इस तरह जो ड्राइंग में दिया रहेगा कि कहां आपकी नॉर्थिंग है, जहां आप फोन में आपके कंपास होगी, आप कंपास रख के कर सकते हो। जहां कोई मतलब कुछ भी इमेजिनरी पॉइंट लेने हैं तो कोई दिक्कत नहीं पड़ेगा अगर नॉर्थिंग ईस्टिंग कहीं भी है। तो मैंने ले ली नॉर्थिंग यहां, ईस्टिंग यहां, इस तरह। तो ये कॉर्नर थे हमारी बिल्डिंग के, ये और ये। नॉर्थिंग आ गई जीरो जीरो, पहले नॉर्थिंग ले लेनी जीरो जीरो, ईस्टिंग ले लेनी है जीरो जीरो, जो आपका सबसे पहला पॉइंट होगा वो ले ली। फिर वहां से जो कैलकुलेशन होगी, जैसे मैंने इसमें अड़तीस मीटर आपके प्लान में जो भी हो, तो दूसरे रेफरेंस का उतना ले लेना है। तो अगर हमारा, हम इस तरफ जा रहे हैं, ईस्टिंग मैंने इस तरफ ली है, तो ये आगे हमारी अड़तीस मीटर।
ठीक है, अगर मेरा डिस्टेंस 38 मीटर है और नॉर्थिंग कितना, क्योंकि एक ही लाइन में तो नॉर्थिंग जीरो। ये किसके लिए ले रहे हैं, हमारे Total Station में काम आएंगे, जो फ्रे-, अ, ब-, फ्रेशर है जिनको Total Station का नहीं पता ज्यादा, तो ये काम आएंगे हमारे, क्योंकि उसमें हमारे नॉर्थिंग ईस्टिंग ही पुट करते हैं, उसके हिसाब से हम Total Station से पॉइंट मारते हैं, तो ये आगे हमारे काम आने वाले हैं। तो ये हो गया, नॉर्थिंग आ गई, ईस्टिंग आ गई, नॉर्थिंग हमारी जीरो ही रही, ईस्टिंग 38। तो ये दो पॉइंट हमारे फिक्स हो गए, टीबीएम हो गया, मतलब ये इनके हिसाब से पूरी बिल्डिंग आपका या घर आपका आगे जाएगा। तो ये दो पॉइंट मिल गए। उसके बाद हमारा क्या होता है, ये दो पॉइंट ही मेन होते हैं Total Station में। अगर दो पॉइंट के हिसाब से हमारा Total Station सेट हो जाएगा, उसके हिसाब से आगा, आगे हमारा काम होगा। अभी क्या है, अगर वैसे ही आपका मेजरमेंट होगी, अगर हमें, मैंने ये कॉलम पकड़ लिया, अगर यहां से कॉलम 3 मीटर है तो हमारा क्या हो गया, नॉर्थिंग, हम 3 मीटर इधर आए नॉर्थिंग की तरफ, 3 और पॉइंट जीरो जीरो, ये हो गया नॉर्थिंग। ईस्टिंग हमारे सेम ही है एक ही डायरेक्शन में, ये हो गया। और ये हो गया हमारा, अगर हम, मैंने एग्जांपल लिया, अगर हम इधर आते हैं 4 मीटर, तो हमारा क्या नॉर्थ, नॉर्थिंग सेम रहेगी, ईस्टिंग हमारी इसमें माइनस हो गई 34। तो ये तो कुछ नहीं है, नॉर्थिंग ईस्टिंग निकालना खुद से कुछ नहीं है। ऑटोकैड में अगर ड्राइंग है आपकी तो ऑटोकैड से इजिली निकल जाएगी। बाकी आपको कोऑर्डिनेट्स मिलते हैं, अगर आपको निकालने हैं तो कोई मुश्किल बात नहीं है। जैसे मैंने बताया, इसको वीडियो को पॉज करके एक बार देखोगे, आप फॉलो करोगे, जो जो मैं किया आपके दिमाग में गारंटी बैठ जाएगा। मतलब पहले तो पॉइंट जो पकड़ना है वो जीरो जीरो रखना है, वहां से जो मेजरमेंट होगी 38 मीटर थी मेरी, तो हम ईस्टिंग की तरफ जा रहे हैं तो नॉर्थिंग सेम रहेगी, नॉर्थिंग नॉर्थ, अगर हम ईस्टिंग नॉर्थिंग है, ये अगर नॉर्थिंग पकड़ो, ये ईस्टिंग पकड़ो, अगर हम इधर जाते हैं तो हमारी ये वैल्यू चेंज होगी, इधर जाते हैं तो नॉर्थिंग चेंज होगी, अगर इधर जाते हैं तो ईस्टिंग चेंज होगी, नॉर्थिंग सेम रहेगी, ये फंडा रहता है। तो अभी हम नॉर्थिंग के पास जाए, वहां नॉर्थिंग इधर है, तो हमारे ये नॉर्थिंग 3 मीटर, 3 मीटर मेजरमेंट थी, ईस्टिंग सेम, फिर वैसे ही ये करना होता है। ये मेन था, आपको कोऑर्डिनेट निकालेंगे Total Station का। अभी मैं स्टार्ट करता हूं। हमें मेन जो मैं फंडा था आपको बता दिया कि कैसे कैसे आपको करना है, दो पॉइंट खुद से ले लेने हैं, उसके रेफरेंस से आपको चलना है। ये आज का हमारा वीडियो था। अभी मैं स्टार्ट करता हूं कि कैसे आप Total Station पे इसको पुट करोगे, कैसे उससे काम करते हैं। तो स्टार्ट करता हूं मैं अपना लाइव वीडियो।
तो इसमें सबसे पहले क्या है मैं बता दूं, जो हम मॉडल यूज़ कर रहे हैं वो सोकिया का है। तो कोई भी कंपनी का मॉडल हो, थोड़ा बहुत फ़र्क होगा, ज़्यादा उसमें फ़र्क नहीं आएगा आपका। तो सबसे पहला स्टेप हमारा क्या है, सबसे पहले आपको करना है जो बबल आप सामने देख रहे हो वाटर बबल, वो सेंटर कर लेना है Total Station ऑन करने से पहले। सबसे पहले यही ध्यान देना है, जब भी आप Total Station चलाओ तो आपका जो बबल मैन्युअली सेट कर लें, उसके बाद Total Station ऑन करके उसको प्रिसाइजली पूरा सेट करना है। पहले थोड़ा मैन्युअली सेट कर लेना है, मैं दिखा देता हूँ आपको। और पॉसिबल हो तो इसके ट्राइपॉड स्टैंड को ही आगे पीछे करके ही आपको सेट करना है, ये ध्यान देना है आपको। जब एक बार आपका मैन्युअली थोड़ा बहुत सेट हो गया, उसके बाद उसमें बैटरी इंसर्ट कर देनी है।
जब एक बार हो जाए बैटरी आपने डाल दिया, उसके बाद उसको कर लेना है आपने ऑन। तो उसके बाद आपको डिस्प्ले कुछ ऐसा दिखेगा कि उसमें एक्स वाई दिखेगा आपको और बबल दिखेंगे तीन। तो क्या करना है, जो आपके नीचे स्क्रू हैं, स्क्रू से आपको उसको प्रिसाइजली पूरा धीरे धीरे करना है, क्योंकि उसकी मूवमेंट बहुत ज़्यादा हो जाती है। अगर थोड़ा ज़्यादा करोगे तो वो आगे पीछे चला जाएगा। इसमें मेनली आपको करना क्या है, जो आपको सामने एक्स दिख रहा है और वाई दिख रहा है, इसको आपको करना है ज़ीरो। पहले मैं दिखाते जाता हूँ आपको, फिर उसके बाद आगे आपको बताता हूँ। देखो अगर एक्स है तो आपको पीछे वाला स्क्रू करना है और वाई है तो दोनों स्क्रू आगे वाले फ्रंट वाले पकड़ के उसको करना है। जो आपने मैन्युअली बबल सेट किया था उसी बबल को सेट हो रहा है, लेकिन इसमें बिल्कुल जीरो जीरो आपका सेटिंग हो जाएगा। देखो एरर टू और सिक्स नाइन, देखो थोड़ा भी अगर उसकी मूवमेंट करोगे तो वो बहुत ज़्यादा चल जाता है, इसलिए आपको पूरे आराम से उसको करना है। जब एक बार हो जाए एक्स और वाई ज़ीरो, एक दो होगा तो चलेगा। उसके बाद कर देना है आपको ओके बटन, उसको एफ वन क्लिक कर देना है। जब हो जाएगा तो उसके बाद आपको ऐसा सब दिखेगा, एसओ डाटा ऑफसेट, इसमें आपको कोऑर्डिनेट सेलेक्ट करके क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका आएगा ओसी ओरिएंटेशन, उस पर आपको एंटर कर देना है। उसके बाद आपको दिखेगा रीसेट, उसको रीसेट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दिखेगा आपको एन ई जेड, आपको एन ई जेड पे एंटर करके आपको ऐसी स्क्रीन पे आएगा रिसेक्शन फर्स्ट पॉइंट, मतलब अभी स्टार्ट होता है हमारा। जो मैं आपको थ्योरेटिकल पार्ट बताया था उसमें हमने जो जीरो जीरो एक्स लिया था और जीरो जीरो नॉर्थिंग लिया था, वो पहले आपको पॉइंट इसमें मेज़र करना है। जहां आपका कॉर्नर होगा उस कॉर्नर पे आपको प्रिज्म रखना है। जैसे सामने देख रहे हो हमने ये कॉर्नर पकड़ लिया, इस पे प्रिज्म रख लिया और इससे हम उसको मेज़र कर लेंगे। मेज़र करेंगे तो उसके बाद हमें ये आएगा। उसके बाद हमें वो कोऑर्डिनेट उसमें पुट कर देना है जीरो जीरो। देखो एन है इधर जीरो आएगा, फिर
ई है ईस्टिंग उधर जीरो जीरो आएगा। दोनों में आपको जीरो जीरो पुट करना है जैसे हमने उसमें दिखाया था। उसके बाद नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद आपको दिखेगा रिसेक्शन सेकंड पॉइंट। तो रिसेक्शन सेकंड पॉइंट में आपको क्या करना है, उधर प्रिज्म रखना है दूसरे पॉइंट पे। जैसे हमारा एक पहला पॉइंट था, फिर हमारा दूसरा पॉइंट पे, उस पर प्रिज्म रखवा के आपको कर देना है उस पर मेज़र। देखो मेज़र हो गया, बाइसेक्ट हो जाएगा। उसके बाद यस कर देना है आपको। उसके बाद आपको डालना है दूसरा पॉइंट। तो दूसरे पॉइंट में क्या था हमारा, नॉर्थिंग हमारी जीरो जीरो ही थी, ईस्टिंग हमारी थर्टी एट थी, तो वो थर्टी एट इसमें डाल देने। कोऑर्डिनेट इधर दूसरे हैं, लेकिन आपको एग्जाम्पल के तौर पे मैं बता रहा हूँ। उसके बाद आपको
कैलकुलेट पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको आएगा रिजल्ट, उस पर क्लिक कर लेना है रिजल्ट पे। उसके बाद आपको वेरिएशन दिखेगी। उसके बाद एस्केप करके आपको ओके दबा के यस दबा देना है। तो आपको ये स्क्रीन आपको दिखेगी। ये आगे हम बाहर, अभी हमारा हो गया ख़त्म। इसके बाद एस्केप करके आपको पूरा फर्स्ट स्क्रीन पे आ जाना है। उसके बाद आपको एसओ डाटा आएगा, फंक्शन दबाओगे, अगर आपको सामने एसओ डाटा नहीं आता है तो आपको फंक्शन दबा के वहाँ एसओ डाटा आएगा, उस पर क्लिक कर देना है, एंटर कर देना है। जब एंटर करोगे तो वहाँ आएगा ओसी ओरिएंटेशन एसओ डाटा, तो उधर आपको एसओ डाटा जाना है। एसओ डाटा के बाद आपको दिखेगा एसओ कोऑर्डिनेट्स। तो एसओ कोऑर्डिनेट्स कौन से हैं, जो भी कोऑर्डिनेट्स जैसे मैंने दिखाया था कि तीन मीटर हम जाएंगे तो नॉर्थिंग क्या आएगा, ईस्टिंग क्या आएगा, वो यहाँ पुट करते जाना है। जहाँ जहाँ आपको जाना है उस कोऑर्डिनेट्स में प्लस माइनस करते जाना है। अगर नॉर्थ में आप तीन मीटर जाते हैं तो नॉर्थिंग में प्लस माइनस हो जाएगा तीन मीटर, और ईस्टिंग अगर सेम है तो ईस्टिंग वैसी रहेगी। तो कोऑर्डिनेट ईजिली निकाल देने हैं जैसे मैंने आपको थियोरेटिकल पार्ट में दिखाया था। बाकी मेन फंडा क्या था आज समझाने का कि आप इमेजिनरी पॉइंट खुद पकड़ोगे, कोई भी दो कोने पकड़ लेने हैं, उसके रेफरेंस से पूरा सर्वे आपका इजीली हो सकता है। जैसे हमने दो कोई टीबीएम दो लिए थे, उनके रेफरेंस से ये सामने आप पॉइंट देख रहे हो सर्कल में, ये पॉइंट हमने उससे मार दिया Total Station से।